नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है puraskar aur samman 2023। इससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, ये Last 6 Month के क्वेश्चन हैं, जनवरी टू जून 2023 के। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2023 में भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान जिसका नाम है ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए दामोदर मोजो। दामोदर मोजो को फ्रेंड्स 2023 में सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये आपको याद रखना है। ये है इनकी फोटो दामोदर मोजो जी की। गोवा के लघु कथा लेखक, उपन्यासकार, आलोचक एवं कोंकणी में पटकथा लेखक दामोदर मोजा, मोजो को भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आपको बताना चाहता हूँ, ये जो ज्ञानपीठ पुरस्कार होता है ये भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला एक सर्वोच्च पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 2023 में जर्मन शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी सलमान रुश्दी। सलमान रुश्दी को 2023 में जर्मन शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रसिद्ध ब्रिटिश अमेरिकी लेखक सलमान रुश्दी को उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिष्ठित जर्मन शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किसने जीता है? एग्जाम के लिए आप इस क्वेश्चन को डबल स्टार मार्क कर लीजिए। आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए जॉर्जी गोस्पोडिनो को 2023 में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और किस उपन्यास के लिए? उपन्यास का नाम है टाइम, टाइम शेल्टर, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से क्वेश्चन को समझते हैं। बुल्गारियाई लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव का टाइम शेल्टर उपन्यास यह पुरस्कार जीतने वाला बुल्गारियाई में प्रकाशित पहला उपन्यास बन गया है। अब हम अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के बारे में कुछ पॉइंट जान लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार एक साहित्यिक पुरस्कार है जो हर साल अंग्रेजी में लिखे गए और यूनाइटेड किंगडम या आयरलैंड में प्रकाशित होने वाले सर्वश्रेष्ठ उपन्यास को प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। जून 2023 में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ the नील से सम्मानित किया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी मिस्र। मिस्र देश ने, या बोल सकते हो इजिप्ट देश ने जून 2023 में अपने सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है ऑर्डर ऑफ the नील से सम्मानित किया है। फ्रेंड्स, ये आप फोटो में देख सकते हो।
यह प्रतिष्ठित पुरस्कार उन्हें मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी द्वारा प्रदान किया गया है। वर्ष 2014 में पदभार संभालने के बाद प्रधानमंत्री को दिया गया यह तेरहवां अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो फ्रेंड्स, आपके लिए एक लिस्ट ऐड करी गई है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लिस्ट है। इस लिस्ट में मैंने आपको ये बताया है कि 2014 से 2023 तक जितने भी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, वो सब कुछ बताया गया है इस लिस्ट में। तो इस लिस्ट, ये लिस्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो हम इसको एक बार रिविजन कर लेते हैं। ऑर्डर ऑफ द नील दिया है मिस्र देश ने 2023 में। The grand companion of the order of Logohu, यह पुरस्कार किस देश ने दिया है? पपुआ न्यू गिनी ने मई 2023 में। दोनों आपको याद रखने हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं फिजी देश ने भी दिया है अपना सर्वोच्च सम्मान, जिसका नाम क्या है? Companion of the order of Fiji, Fiji ने दिया है मई 2023 में। अब हम बात कर लेते हैं पलाऊ गणराज्य ने भी अपना सर्व सर्वोच्च पुरस्कार दिया है मोदी जी को, जिसका नाम है एबाकल अवार्ड। कब दिया है? मई 2023 में। भूटान देश ने भी दिया है, उसका नाम है order of the Druk Gyalpo, 2021 में दिया है। अमेरिका ने दिया है लीजन ऑफ मेरिट, ठीक है, कब दिया? 2020 में। बहरीन देश ने भी अपना सर्वोच्च सम्मान दिया मोदी जी को, the King Hamad order of the Renaissance 2019 में। 2019 में ही मालदीव ने भी अपना सर्वोच्च सम्मान दिया मोदी जी को, निशान इजुद्दीन सम्मान। रूस देश ने भी 2019 में दिया मोदी जी को God order of Saint Andrew. वहीं अगर हम बात करें ऑर्डर ऑफ जायद किस देश ने दिया? संयुक्त अरब अमीरात ने। ये क्वेश्चन तो एग्जाम में पूछा भी गया है कई बार। नेक्स्ट है grand collar of the state of फिलिस्तीन, ये दिया फिलिस्तीन ने 2018 में। State order of Ghazi Amir Amanullah Khan, ये अवार्ड अफगानिस्तान ने दिया 2016 में। और अब्दुल अजीज़ अल सऊद ये दिया सऊदी अरब ने 2016 में। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये पॉइंट आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में फिक्शन के लिए पुलित्जर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी उपयुक्त ए और बी, यानी कि बारबरा किंगसोल्वर और हर्नान डियाज। इनको फ्रेंड्स फिक्शन के लिए पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वर्ष 2023 में, या फोटो से देख सकते हो। बारबरा किंगसोल्वर जो कि महिला है ने डैमन कॉपरहेड उपन्यास के लिए यह पुरस्कार जीता है, तो आपको उपन्यास का नाम याद रखना है डैमन कॉपरहेड। और हर्नान डियाज ने ट्रस्ट उपन्यास के लिए फिक्शन के लिए पुलित्जर पुरस्कार जीता है, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने ओलंपिक ऑर्डर से किसे सम्मानित किया है? सही आंसर क्या होगा? Option A doctor Tedros Ghebreyesus को 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस को यह पुरस्कार कोविड 19 महामारी की चुनौतियों के बावजूद ओलंपिक गेम्स टोक्यो 2020 में कराया कराने में उनके प्रयासों के लिए दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में किस देश ने भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपने सर्वोच्च सम्मान grand order of the chain of the yellow star से सम्मानित किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क करिए, सही आंसर होगा ऑप्शन बी सूरीनाम। सूरीनाम देश ने भारत की जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इनको अपना सर्वोच्च सम्मान दिया है। इस सर्वोच्च सम्मान का नाम है grand order of the chain of the yellow star, ये आपको याद रखना है। डिटेल में समझते हैं। सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी ने मजबूत द्विपक्षीय संबंधों संबंधों के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को यह सम्मान दिया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो है हमारे देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं, पंद्रहवीं नंबर की ये राष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन, 2023 में पुस्तक कौतुक ऐप के लिए हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार किसने जीता है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए सूर्यनाथ सिंह। अब हम अन्य पुरस्कार विजेताओं की सूची देख लेते हैं। अंग्रेजी में मिला है सुधा मूर्ति को, शीर्षक क्या था? Grand parents bag of stories. Punjabi में मिला है गुरमीत कड़ियालवी, ठीक है, सच्ची दी कहानी के लिए। उर्दू में मिला है स्वर्गीय मतीन अचालपुरी को ममता की डोर के लिए। संस्कृत में मिला है राधा वल्लभ त्रिपाठी को मानवीय उपन्यास के लिए। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। और इसी के साथ फ्रेंड्स, मैं आपको ना फिफ्टींथ क्वेश्चन के बाद एक गुड इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि जो हमारी Last 6 Month की जो पेड पीडीएफ है वो आ चुकी है, ठीक है, उसके बारे में आपको मैं कंप्लीट जानकारी दूंगा फिफ्टींथ क्वेश्चन के बाद, ठीक है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगी आपके लिए हमारी ये पेड पीडीएफ पिछले छः महीने के, मतलब जनवरी से जून 2023 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ। अगला question, Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार किस खिलाड़ी ने जीता है? आंसर क्या होगा? Option B Lionel Messi. Lionel Messi जो कि फुटबॉल खिलाड़ी हैं, इनको Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार मिला है। डिटेल में समझते हैं। वहीं अगर हम बात करें Laureus sports women of the year 2023, ये खिताब किनको मिला है? जमैका की शैली एन फ्रेजर प्रिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में शताब्दी पुरुष की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन डी पंडित राम किशन जी को 2023 में शताब्दी पुरुष या बोल सकते हो मैन ऑफ द सेंचुरी की उपाधि से सम्मानित किया गया है। यह इनकी फोटो है। क्वेश्चन को डबल स्टार मार्क करिए आप। डिटेल में समझते हैं। प्रसिद्ध समाजवादी नेता पंडित रामकिशन को भारतीय समाजवाद में उनके योगदान के लिए नई दिल्ली में शताब्दी पुरुष या बोल सकते हो मैन ऑफ द सेंचुरी की उपाधि से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन का लेवल देख के आपको पता लग रहा होगा कि सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम ओरिएंटेड हैं, ठीक है, मतलब बहुत मेहनत करी गई है बेस्ट कंटेंट आप सभी के सामने लाने के लिए। पूरा वीडियो ज़रूर देखना फ्रेंड्स, क्योंकि कंप्लीट जानकारी ही आपके एग्जाम में यूजफुल रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
2023 में पहले कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी पंडित पूर्ण दास बाउल को। ये आपने याद रखना है। डिटेल में समझते हैं, इंटरनेशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स फेस्टिवल ने कोलकाता में पंडित पूर्ण दास बाउल को विश्व स्तर पर पारंपरिक बाउल संगीत में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए पहले कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। 2023 में किस भारतीय गायक संगीतकार को ब्रिटेन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी शंकर महादेवन को। प्रसिद्ध गायक संगीतकार शंकर महादेवन को इंग्लैंड में बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी द्वारा डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने नर्सिंग क्षेत्र में अभूतपूर्व योगदान के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल सम्मान 2022 और 23 से कितने नर्सिंग पेशेवरों को सम्मानित किया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी 30। राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार की स्थापना केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने वर्ष 1973 में नर्सों और नर्सिंग पेशेवरों की ओर से समाज को प्रदान की गई सराहनीय सेवाओं के सम्मान के रूप में की थी। अगला क्वेश्चन, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन ए ओडिशा का जो गंजम जिला है इसने राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार जीता है। ये चौथा संस्करण था। वहीं अगर हम बात कर लेते हैं सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार जीता है मध्य प्रदेश ने, सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय का पुरस्कार जीता है चंडीगढ़ ने, सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार जीता है तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम ने, और मीडिया श्रेणी में दूसरा सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता है गोहा आकाशवाणी गुवाहाटी ने। अगला क्वेश्चन, पैंतालीसवें European essay prize for life time achievement award 2023 से किस भारतीय लेखिका को सम्मानित किया गया है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी अरुंधति रॉय को। अरुंधति रॉय को यह सम्मान 2021 में प्रकाशित आज़ादी नामक निबंध संकलन में के फ्रेंच अनुवाद के लिए दिया गया है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि जो हमारी पेड पीडीएफ की वेबसाइट है वो लॉन्च हो चुकी है, जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. ठीक है फ्रेंड्स, इस वेबसाइट पे आपको जाना है। हमारी जो वार्षिकी 2022 है Current Affairs की Ravi Sir की, और अर्धवार्षिकी जो है 2023 की जनवरी से जून तक की, ये लॉन्च हो चुकी है फ्रेंड्स। ठीक है, हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल है ये Current Affairs की पीडीएफ। मतलब फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, कम टाइम में आप किसी भी exam को क्लियर कर सकते हो हमारी इस पेड पीडीएफ से। इसी के साथ फ्रेंड्स आपको हमारी Polity की, History की, Geography की, जीके की, कंप्यूटर की, हर Subject की पेड पीडीएफ मिल जाती है इस वेबसाइट पे। ठीक है friends, Hindi medium, English medium दोनों अवेलेबल है। आपको इस वेबसाइट पे जाना है, गूगल पे सर्च करके W W W dot Ravi books P D F dot com. और इसी के साथ फ्रेंड्स आप हमारी एप्लीकेशन भी ज़रूर डाउनलोड कर लेना टेस्ट या क्विज लगाने के लिए, जिसका नाम Ravi study I Q G K है प्ले स्टोर से। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल अवार्ड जीतने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी तेलंगाना राज्य भारत का। तेलंगाना राज्य के पांच भवनों को उनकी सुंदरता के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आपको बताना चाहता हूं अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार लंदन में द ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन द्वारा प्रतिवर्ष प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 2023 में गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी शक्तिकांत दास जी को, जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं प्रेजेंट में। चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन बी दलाई लामा जी को। डिटेल में समझते हैं, इनको यह पुरस्कार तिब्बत समुदाय के लिए संघर्ष करने और तिब्बती संस्कृत को प्रेरणा दिलाने के लिए दिया गया है। रैमन मैग्सेसे अवार्ड फिलीपींस के सातवें राष्ट्रपति रैमन मैग्सेसे की याद में दिया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। अगला क्वेश्चन, गणित के क्षेत्र में सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार एबल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी लुइस कैफरेली को। अर्जेंटीना के गणितज्ञ लुइस कैफरेली को उन समीकरणों पर शोध कार्य करने के लिए दिया गया है जो कई भौतिक परिघटनाओं का वर्णन करने के लिए महत्वपूर्ण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी ऋतिक रोशन ने। किस फिल्म के लिए मिला है? विक्रम वेधा के लिए। अब हम अन्य पुरस्कार विजेताओं के बारे में जान लेते हैं। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब मिला है आलिया भट्ट को गंगूबाई काठियावाड़ी फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मिला है दृश्यम टू को। सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका का खिताब मिला है श्रेया घोषाल को। सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक का खिताब मिला है अरिजीत सिंह को। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का खिताब मिला है आर माधवन के को। Next question, Femina Miss India 2023 का खिताब किसने जीता है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी नंदिनी गुप्ता ने मिस इंडिया 2023 का खिताब जीत लिया है। नंदिनी गुप्ता भारत की 59वीं मिस इंडिया बनी है, राजस्थान के कोटा शहर की हैं ये। और आपको बताना चाहता हूँ इससे पहले जो मिस इंडिया 2022 में बनी थी सिन्नी शेट्टी बनी थी। अगला क्वेश्चन, प्रवासी भारतीय सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए राज सुब्रमण्यम को। राज सुब्रमण्यम फेडेक्स के सीईओ हैं। प्रवासी भारतीय सम्मान भारत सरकार द्वारा भारतीय मूल के व्यक्तियों और डायस्पोरा को दिया जाता है जिन्होंने अपने संबंधित क्षेत्रों में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो।
अगला क्वेश्चन, प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 किसने जीता है? आंसर क्या होगा? Option A David Alan Chipperfield ने। डेविड चिपरफील्ड यूनाइटेड किंगडम के रहने वाले हैं। प्रिट्जर वास्तुकला पुरस्कार एक अंतर्राष्ट्रीय वास्तुकला पुरस्कार है जो एक जीवित वास्तुकार या वास्तुकारों का सम्मान करने के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2023 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी 106 लोगों को। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वर्ष 2023 में 106 पद्म पुरस्कारों के लिए मंजूरी दी। इन पुरस्कारों की सूची में 6 पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं। पुरस्कार पाने वालों में 19 महिलाएं हैं, ये आपको याद रखना है। 7 लोगों को मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है। अब फ्रेंड्स हम पद्म विभूषण विजेताओं के नाम देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं मुलायम सिंह यादव जी को मिला है मरणोपरांत, ठीक है, पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में। दूसरे नंबर पे है बालकृष्ण दोषी, मरणोपरांत मिला है। जाकिर हुसैन तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे एस एम कृष्णा, पाँचवें नंबर है दिलीप महालनोबिस, मरणोपरांत मिला है, और छठवें नंबर पे है श्रीनिवास वर्धन। इसका फ्रेंड्स आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला question, Mathrubhumi book of the year 2023 का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर क्या होगा? Option B doctor Peggy Mohan ने। इन्हें यह पुरस्कार उनकी पुस्तक वांडरर्स किंग्स एंड मर्चेंट्स के लिए दिया गया है, जो प्रवासन के परिणामस्वरूप भाषा के विकास को चित्रित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गणित श्रेणी में ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी डैनियल स्पीलमैन, जो कि अमेरिका के हैं। और फ्रेंड्स ये जो गणित श्रेणी में ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023 है, इसे ऑस्कर ऑफ साइंस के नाम से भी जाना जाता है। अब हम अन्य पुरस्कार विजेताओं के नाम देख लेते हैं। मौलिक भौतिकी में किसे मिला है? Charles Bennett, Giles Brandreth, David Deutsch और पीटर शोर। जीवन विज्ञान में मिला है क्लिफोर्ड ब्रैंगविन और एंथोनी हाइमन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व प्रबंधन की खाड़ी के लिए यूनेस्को मिशेल बैटिस पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी जगदीश एस बाकन ने। जगदीश एस बाकन को मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व की खाड़ी में उनके काम के लिए पुरस्कार के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में प्रतिष्ठित राष्ट्र शांति सैनिकों के सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है हैमार्कसोल्ड मेडल से किस देश के सैनिकों को मरणोपरांत सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए भारत। डिटेल में क्वेश्चन को समझते हैं। संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि राजदूत रुचिरा कंबोज ने हेड कांस्टेबल शिशुपाल सिंह और सांवला राम बिश्नोई की ओर से डैग हैमार्कसोल्ड पदक प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur से किस भारतीय को सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए एन चंद्रशेखरन। टाटा समूह के अध्यक्ष एन चंद्रशेखर को चंद्रशेखरन को भारत और फ्रांस के बीच व्यापार संबंधों को मजबूत करने में उनके योगदान के लिए फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने 101 वर्षीय किस सिख सैनिक को पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी राजेंद्र सिंह धट। राजेंद्र सिंह धट को द्वितीय विश्व युद्ध में उनकी सेवा के लिए पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में पहले यूनेस्को एआई फौजन अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन एफ उपयुक्त सभी। Doctor doctor Federico Ariel Argentina के हैं, प्रोफेसर क्रिया ओमो फू चीन के, डॉक्टर हैम ओमरन मिस्र के, डॉक्टर जेलेना वाल्डिक सर्बिया के, प्रोफेसर अब्दोन अंतागना कैमरून के। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलयालम भाषा में उपन्यास मलयालम भाषा में उपन्यास जिसका नाम है पेरुमाजायथे कुंजी थालुकल के लिए प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2023 किसे से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option C Priya A S ने। उपन्यास पेरुमाजाइथे कुंजी थालुकल वर्ष 2018 में केरल में आई बाढ़ की पृष्ठभूमि पर आधारित है, जो आपदा के दौरान विभिन्न पृष्ठभूमि के बच्चों द्वारा प्रदर्शित साहस और सहयोग को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। 2023 में किस डॉक्टर को चिकित्सा में उत्कृष्टता के लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option B doctor K Venugopal. अगला क्वेश्चन, तेरहवें डॉक्टर रतन तेरहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option B Yogi Adityanath UP के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में इंटरनेशनल रिपोर्टिंग कैटेगरी में पुलित्जर पुरस्कार से किस समाचार पत्र के कर्मचारियों को सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Option A the New York Times. The New York Times को यूक्रेन पर रूस के आक्रमण को लेकर हुई स्पेशल रिपोर्टिंग के लिए पुलित्जर अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? Option A Calyampudi Radhakrishna Rao. वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? सही आंसर क्या होगा? Option A Deepika Mishra. Detail में समझते हैं। राजस्थान की दीपिका को मध्य प्रदेश में बाढ़ राहत अभियान के दौरान प्रदर्शित असाधारण साहस के कार्य के लिए वायुसेना पदक से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में किस भारतीय वृत्त चित्र फिल्म ने हेल्थ फॉर ऑल श्रेणी में डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार जीता है? आंसर क्या होगा? Option A when climate change turns violent. इस डॉक्यूमेंट्री का निर्देशन राजस्थान की वंदिता सहारिया ने किया है। अगला क्वेश्चन, दूसरे लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर होगा ऑप्शन ए आशा भोसले को।
और वहीं अगर हम बात करें जो पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार था, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था। अगला क्वेश्चन, प्रतिष्ठित संता संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा option C Sonam Wangchuk. Next question, Billboard की पहली Latin women of the year award 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? आंसर होगा ऑप्शन ए शकीरा, जो कि कोलंबिया की हैं। कोलंबिया की गायिका शकीरा को संगीत उद्योग में उनके योगदान के लिए इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्कोनी पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हरि बाल कृष्णन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आलिया मीर को। आलिया मीर जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं। इनको यह पुरस्कार वन्यजीव संरक्षण के सभी पहलुओं में उनकी उपलब्धियों के लिए प्रदान किया गया है। फिर सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और अगर आपको इस वीडियो का या फिर किसी भी टॉपिक का क्विज या टेस्ट लगाना है तो आप हमारी एप्लीकेशन से लगा सकते हो। हमारी एप्लीकेशन का नाम Ravi study I Q G K है। आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे आपको सभी नोट्स और पीडीएफ मिल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में किसे ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया है? सही आंसर क्या होगा? Option C Ratan Tata. Bharat Australia द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने, व्यापार, उद्योग और परोपकार जगत में उनके प्रयासों के लिए रतन टाटा को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्कर पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीता है? आंसर क्या होगा? Option B Brendan Fraser. किस फिल्म के लिए मिला है? The well के लिए मिला है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब मिला है मिशेल यो को, हांगकांग की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने partnership for healthy cities award 2023 से किस भारतीय शहर को सम्मानित किया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी बेंगलुरु शहर को। बेंगलुरु को तंबाकू नियंत्रण के खिलाफ चलाए गए जागरूकता अभियान और प्रयासों के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने यह पुरस्कार प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य को संस्कृति गं-, संस्कृति सर्वश्रेष्ठ गंतव्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल। गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी एलेसेंड्रा कोरेप को। ब्रा-, ब्राजीली अमेजन की आदिवासी मुंदुरुकु महिला एल-, एलेसेंड्रा कोरब को 2023 गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये पुरस्कार, गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2023।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी, शिव शंकरी को। तमिल लेखिका शिव शंकरी को उनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए वर्ष 2022 में बत्तीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है। यह तमिल भाषा में प्रकाशित संस्मरण है और 2019 में प्रकाशित हुई थी। कर्तव्य पथ पर चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के अवसर पर किस राज्य की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता है? आंसर क्या होगा? Option B, Uttarakhand. डिटेल में समझते हैं, चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में शामिल उत्तराखंड की झांकी का जो थीम था वो था मंदिर माला मिशन के अंतर्गत मानस खंड। किस राज्य ने जगह मिशन के लिए यूएन हैबिटेट का वर्ल्ड हैबिटेट पुरस्कार 2023 जीता है? आंसर क्या होगा? Option D, Odisha. जगह मिशन ओडिशा में चलाया जा रहा एक स्लम अपग्रेडिंग प्रोग्राम है जिसकी मदद से झुग्गी वासियों के जीवन को सशक्त बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में ब्रिटेन में इंडिया यूके अचीवर्स Honours द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option A, doctor Manmohan Singh को। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह को यह अवार्ड राष्ट्रीय भारतीय छात्र और पूर्व छात्र संघ यूके द्वारा दिल्ली में सौंपा गया है। डॉक्टर मनमोहन सिंह साल 2004 से 14 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। अगला क्वेश्चन, पॉटर पुरस्कार 2023 किस मंत्रालय ने जीता है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, स्वास्थ्य मंत्रालय ने। स्वास्थ्य मंत्रालय को यह पुरस्कार केंद्र सरकार द्वारा स्वास्थ्य क्षेत्र और विशेष रूप से कोविड प्रबंधन में किए गए प्रयासों के लिए दिया गया है। 2023 में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने सर्वाधिक पवन क्षमता वृद्धि प्राप्त करने के लिए किस राज्य को सम्मानित किया है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Option A, Rajasthan. अन्य पुरस्कार विजेताओं के नाम हम देख लेते हैं। खुली खुली पहुंच के माध्यम से उच्चतम पवन क्षमता वृद्धि प्राप्त करने के लिए गुजरात को मिला है और पवन टरबाइन को पुनः शक्ति प्रदान करने की शुरुआत करने के लिए तमिलनाडु को यह पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जून 2023 में ग्रैमी Awards 2024 में किन नई श्रेणियों को जोड़ा गया है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। सर्वश्रेष्ठ अफ्रीकी संगीत प्रदर्शन, सर्वश्रेष्ठ पॉप डांस रिकॉर्डिंग, सर्वश्रेष्ठ वैकल्पिक जैज एल्बम। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2023 में किस लेखक ने एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीता है? आंसर क्या होगा? Option C, Ramachandra Guha. Ramachandra Guha ने rebels against the Raj, western fighters for India's freedom ने ऐतिहासिक जीवनी के लिए यह पुरस्कार जीता है, ये आपको याद रखना है। और एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार की स्थापना 2003 में फ्लोरा फ्रेजर और पीटर सोरोस ने ब्रिटिश इतिहासकार एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड की याद में किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में अमेरिकी श्रम विभाग के इकबाल मसीह पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए ललिता नटराजन। चेन्नई की वकील और बाल अधिकार कार्यकर्ता ललिता नटराजन ने बाल श्रम उन्मूलन के लिए अमेरिकी श्रम विभाग के 2023 इकबाल मसीह पुरस्कार को जीता है, ये आपको याद रखना है। उपन्यास the secret diaries of Charles Ignatius Sancho के लिए royal society of literature London Christopher Bland पुरस्कार 2023 किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? Option C Paterson Joseph. Next question, 2023 में भारतीय मूल की किस महिला वैज्ञानिक को डच विज्ञान में सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन ए जायता गुप्ता। यह पुरस्कार डच अकादमिक क्षेत्र में, में सर्वोच्च पुरस्कार है। यह पुरस्कार हर साल नीदरलैंड में काम करने वाले उन शोधकर्ताओं को दिया जाता है जो अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुसार दुनिया भर में सबसे अच्छे शोध करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में एयरलाइन रेटिंग डॉट कॉम द्वारा जारी एयरलाइन एक्सेलेंस अवार्ड में किस एयरलाइंस को सर्वश्रेष्ठ एयरलाइन का दर्जा दिया गया है? सही आंसर क्या होगा? Option D New Zealand Airways. Next question है हमारा, 2023 में राइटिंग विद फायर नामक डॉक्यूमेंट्री के लिए प्रतिष्ठित पीबाडी अवार्ड किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, रिंटू थॉमस और सुष्मित घोष ने। रिंटू थॉमस और सुष्मित घोष 80 साल के इतिहास में यह पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय भी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 2023 में लिप्जिग बुक पुरस्कार किसने जीता है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए मारिया स्टेपानोवा ने। रूसी मूल की लेखिका मारिया स्टेपानोवा को उनके कविता संग्रह गर्ल्स विदाउट क्लॉथ्स के लिए वर्ष 2023 में प्रतिष्ठित Leipzig book prize for European understanding से सम्मानित किया गया है। Next question, world press photo पुरस्कार 2023 किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए एवगेनी मालालेटक ने। यूक्रेन के प्रेस फोटोग्राफर एवगेनी मालालेटका की तस्वीर ने world press photo of the year जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैल्कम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी उत्साह पटनायक। उत्साह पटनायक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और लेखि-, लेखक, लेखिका हैं, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, किस भारतीय शहर ने लगातार दूसरी बार tree city of the world 2022 का खिताब जीता है? आंसर होगा ऑप्शन सी मुंबई शहर ने। मुंबई को पहली बार साल दो, 2019 में यह अवार्ड दिया गया था और अब साल 2022 के लिए लगातार दूसरी बार the tree cities of the world 2022 से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में जल में जेल में बंद किन महिला पत्रकारों को संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता की प्रमुख पुरस्कार जिसका नाम है सच्चाई और जवाबदेही के प्रति प्रतिबद्धता जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। ईरान की एलाहे मोहम्मदी, ईरान की लोफर हमीदी और ईरान की ही नरगिस मोहम्मदी को यह पुरस्कार दिया गया है। इन विजेताओं को ईरान में मानवाधिकारों के हनन और सच्चाई और जवाबदेही के प्रति उनकी प्रतिबद्धता पर रिपोर्टिंग के लिए उनके काम के लिए प्रदान किया गया है। विजडन पुरुष पुरुष और महिला T twenty player of the year 2022 का खिताब किसने जीता है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए सूर्य कुमार यादव और हरमनप्रीत कौर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने किस राज्य की पुलिस को असाधारण सेवा के लिए प्रेसिडेंट्स कलर प्रदान किए हैं? आंसर क्या होगा? Option B Haryana. Haryana police राष्ट्रपति से यह सर्वोच्च सम्मान प्राप्त करने वाली भारत की 10 राज्य पुलिस बलों में से एक बन गई है, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा खिलाड़ी फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर होगा option B Lionel Messi, Argentina के हैं। अब हम फीफा पुरस्कारों की विजेताओं की सूची जान लेते हैं। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी 2022 का खिताब जीता है बार्सिलोना स्पेन की एलेक्सिया पुटेलस ने। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष गोलकीपर 2022 का खिताब जीता है एमिलियानो मार्टिनेज ने। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला गोलकीपर का खिताब जीता है मैरी मैरी ईयर्प्स ने। और फीफा फेयर प्ले अवार्ड 2022 जीता है लुका लुका लोचो शवीली ने। Next question, National Geographic Pictures of the year 2023 का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर क्या होगा? Option A Karthik Subramaniam. Next question, 2023 में प्रोफेसर कोठापल्ली जयशंकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option D Acharya N Gopi. Next question, 2023 में पेन अमेरिका शताब्दी साहस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option D Salman Rushdie. Next question, 2023 में God's Children Are Little Broken Things पुस्तक के लिए डायलन थॉमस पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? Option C Arinze Ifekandu. Next question, 2023 में किस बंदरगाह को गैर कंटेनर श्रेणी में सागर श्रेष्ठ सम्मान से सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी कोची बंदरगाह, केरल। क्यों दिया गया फ्रेंड्स? 2022-23 में गैर कंटेनर श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ टर्न राउंड समय के लिए दिया गया है। उपन्यास when we when we are sisters के लिए पहले केरल शील्ड्स पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option A Fatima Asghar.
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने कितने रक्षा बलों को वीरता पुरस्कार प्रदान किए हैं? आंसर होगा ऑप्शन ए सैंतीस। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सशस्त्र बलों, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों और राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस के कर्मियों को पाँच मरणोपरांत सहित आठ कीर्ति चक्र और पाँच मरणोपरांत सहित उनतीस शौर्य चक्र प्रदान किए हैं। तो आपको याद रखना है कि 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने सुरक्षा कितने रक्षा बलों को वीरता पुरस्कार दिए हैं? सैंतीस। चौबीसवीं राष्ट्रीय युवा संसद प्रतियोगिता 2022-23 में किस विद्यालय ने प्रथम पुरस्कार जीता है? आंसर होगा ऑप्शन ए जवाहर नवोदय विद्यालय, पश्चिम बंगाल। कांस फिल्म फेस्टिवल 2023 में किस फिल्म ने प्रतिष्ठित पाल्मे डियोर पुरस्कार जीता है? आंसर होगा option D anatomy of a fall. अन्य पुरस्कार विजेताएं देख लेते हैं। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री खिताब जीता है मरवे मरवे दिजदार ने। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता खिताब जीता है कोजी याकुशो ने। और वहीं अगर हम बात करें फ्रेंड्स, अगर हम बात करें ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड किसने जीता है? द जोन ऑफ इंटरेस्ट ने। और वहीं अगर हम बात करें जूरी पुरस्कार किसने जीता है? फॉलन लीव्स ने। अगला क्वेश्चन, फिल्म फेयर पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन ए राजकुमार राव ने फिल्म फेयर पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है। किस फिल्म के लिए मिला है? बधाई दो के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब जीता है आलिया भट्ट ने। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब जीता जीता है गंगूबाई काठियावाड़ी ने। और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जीता है प्रेम चोपड़ा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिसेज इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी ज्योति अरोड़ा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता है? आंसर क्या होगा? Option D R Bonnie Gabriel, America की हैं। इकहत्तरवां संस्करण था और भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किसने किया? दिविता राय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में ब्रिटेन के राजा किंग चार्ल्स तृतीय ने किस राज्य किस भारतीय को मानद एमबीई पुरस्कार से सम्मानित किया है? आंसर क्या होगा? Option D doctor M N Nand Kumar. Next question, किस पुलिस स्टेशन को भारत के सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाने के रूप में चुना गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी अस्का पुलिस थाना ओडिशा का है। ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फसल बीमा योजना के लिए किस राज्य को राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Option D Karnataka. Next question, राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 के तहत सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन सी ओडिशा का गंजम। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अन्य पुरस्कार विजेताएं देख लेते हैं। सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का खिताब मिला है झारखंड के कपिलो को। सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत का पुरस्कार मिला है ओडिशा के गंजम को। सर्वश्रेष्ठ ब्लॉक पंचायत या बोल सकते हो पंचायत समिति का पुरस्कार मिला है हिंजी हिंजीलिकट ओडिशा को। और नानाजी देशमुख सर्वोत्तम सतत पुरस्कार मिला है ग्राम पंचायत बिरनी प्रखंड और गिरिडीह जिला झारखंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में जर्मनी के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी एंजेला मर्केल, पूर्व जर्मन चांसलर हैं ये। अगला क्वेश्चन, मास्टर दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, पंकज उदास और विद्या बालन। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक प्रकाश लोक प्रशासन क्षेत्र में उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए पीएम गतिशक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को लोक प्रशासन क्षेत्र में उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन, बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 से किस लेखक को सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option A doctor Gyan Chaturvedi. Next question, छिहत्तरवें ब्रिटिश अकादमी फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Option C Austin Butler. किस फिल्म के लिए मिला है? एल्विस के लिए। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब मिला है कैट ब्लेंचेट को टार फिल्म के लिए। वहीं अगर हम बात करें बेस्ट फिल्म का खिताब किसे मिला है? All Quiet on the Western Front. Next question, Oscar पुरस्कार 2023 में बेस्ट ओरिजिनल मूल सॉन्ग का पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय गाना कौन सा बना है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए नाटू नाटू, जो कि आर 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 फिल्म का गाना है। नाटू नाटू गाने की बात कर लेते हैं, गायक कौन है? एम एम कीरावनी। लिखा किसे है? चंद्र बोस ने। और किस फिल्म का ये? आर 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 फिल्म का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिकित्सा के क्षेत्र में वुल्फ पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए डैनियल ड्रकर को। वुल्फ पुरस्कार जो है इजराइल के वुल्फ फाउंडेशन द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। यह पुरस्कार कला, भौतिकी, कृषि, गणित, रसायन विज्ञान और चिकित्सा जैसे छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं। मेडिसिन के क्षेत्र में मिला है डैनियल ड्रकर को, कृषि के क्षेत्र में मिला है मार्टिनस वैन जैनु जैनुचेटेन को, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में मिला है जॉन टी विल्सन, हिराकी सुगा और जेफरी डब्ल्यू कैली को। और गणित के क्षेत्र में किसे मिला है? प्रोफेसर प्रोफेसर इंग्रिड ड्यू बैचिस को। कला के क्षेत्र में मिला है जापान के फुजिका नकाय और इंग्लैंड के रिचर्ड लॉन्ग को। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन सी रणबीर कपूर। किस फिल्म के लिए? ब्रह्मास्त्र पार्ट वन शिवा के लिए। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब मिला है आलिया भट्ट को। और फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया है R R R. Next question, Maharashtra राज्य के सर्वोच्च पुरस्कार महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Option B Appa Saheb Dharmadhikari.
राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option C A B K Prasad. क्यों दिया गया है? पत्रकारिता के प्रति उनके योगदान के लिए। Next question, digital India awards 2022 में किस पहल को प्लेटिनम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी ई नम। ई नम का फुल फॉर्म क्या है friends? Electronic national agriculture market. Next question, now you breathe पुस्तक के लिए गोल्डन बुक Awards 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option B Rakhi Kapoor. Business leader of the decade award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर क्या होगा? Option A Kumar Mangalam Birla. Next question, Poland के सर्वोच्च सम्मान सफ़ेद ईगल ऑर्डर 2023 से किस देश के राष्ट्रपति को सम्मानित किया गया है? आंसर होगा यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को। आखिरी क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, लास्ट में है दो क्वेश्चन का टेस्ट। किस भारतीय अमेरिकी चिकित्सक को young urologist of the year award 2023 से सम्मानित किया गया है? आंसर होगा option C Nitya Abraham. Friends, ये मैंने आपको 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए Awards एंड ऑनर टॉपिक से, यानी कि पुस्तक puraskar aur samman टॉपिक से। अब दो क्वेश्चन का टेस्ट है, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, जून 2023 में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द नील से सम्मानित किया है? चार ऑप्शन है। दूसरा क्वेश्चन है, 2023 में शताब्दी पुरुष की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो की क्वालिटी कंटेंट पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। अब आप सभी के लिए गुड न्यूज़ ये है कि फ्रेंड्स हमारी जो पेड पीडीएफ है वो लॉन्च हो चुकी है वार्षिकी 2022 और इसी के साथ अर्धवार्षिकी 2023 जनवरी से जून तक के छः महीने की जो पेड पीडीएफ है Current Affairs की वो भी लॉन्च हो चुकी है। बेस्ट कंटेंट रखा गया है हमने अपनी इस पीडीएफ में, ठीक है फ्रेंड्स। मतलब अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, 2023 की जो अर्धवार्षिकी है और 2022 की जो वार्षिकी है काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है आपके exam के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। लिंक आपको दिया गया है, ये W W W dot Ravi books P D F dot com पर विजिट करिए। यहाँ पर आपको हमारी जीके की, Polity की, Current Affairs की, हर Subject की पेड पीडीएफ मिल जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। ये है website W W W dot Ravi books P D F dot com. Video कैसी लगी फ्रेंड्स आपने कमेंट में भी ज़रूर बताना है। Current Affairs का चैनल भी है हमारा, उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Current affairs by Ravi, by Ravi, इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें आप, ठीक है फ्रेंड्स। हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना टेस्ट लगाने के लिए, जिसका नाम है Ravi study I Q G K, play store से आपको मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.